दिल्ली के चर्चित अंतर्राष्ट्रीय किडनी रैकेट का तार आजमगढ़ से भी जुड़ा। दिल्ली पुलिस की गिरफ्त में आया मोहम्मद शारिक आजमगढ़ का निवासी। शारिक को गिरफ्तार करने आजमगढ़ आई थी दिल्ली पुलिस। नई दिल्ली आजमगढ़ दिल्ली पुलिस की अपराध शाखा ने बड़ी कार्रवाई करते हुए भारत व बांग्लादेश में चल रहे अंतर्राष्ट्रीय किडनी गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने चार बांग्लादेशियों समेत सात को गिरफ्तार किया है, जबकि तीन मरीजों को बाउन-डाउन किया गया है। किडनी डोनर व प्राप्तकर्ता दोनों की बांग्लादेशी होते थे और नोएडा व दिल्ली के अस्पतालों में गैरकानूनी रूप से प्रत्यारोपण किया जाता था। आरोपी डोनर को साढ़े तीन लाख रुपए देते थे और प्राप्तकर्ता से 20 से 22 लाख रुपए लेते थे। बताया जा रहा है कि किडनी रैकेट तीन वर्ष से ज्यादा समय से चल रहा था। किडनी रैकेट के इस अंतर्राष्ट्रीय चर्चित मामले के तार आजमगढ़ से भी जुड़े हुए हैं। दिल्ली पुलिस ने महिला डॉक्टर समेत जिन सात लोगों को गिरफ्तार किया है उनमें मोहम्मद शारिक पुत्र कलीम आजमगढ़ जिले के बिलरियागंज थाना क्षेत्र के बिंदवल गांव का निवासी है, जिसकी तलाश में दिल्ली पुलिस बीते 23 जून को आजमगढ़ आई थी। दिल्ली पुलिस को 16 जून को सूचना मिली कि एक संगठित अपराध गिरोह के लोग गैरकानूनी रूप से किडनी प्रत्यारोपण का धंधा कर रहे हैं। एसीपी रमेश लांबा की देखरेख में इंस्पेक्टर कमल कुमार एवं सत्येंद्र मोहन, एसआई गुलाब सिंह, आशीष शर्मा, समय सिंह, एएसआई शैलेंद्र सिंह, राकेश कुमार और जफरुद्दीन की टीम ने जांच शुरू की। टीम ने जसोला गांव में घेराबंदी कर चार आरोपी बांग्लादेशी रसेल रोकोन, सुमन मियां और त्रिपुरा निवासी रितेश पाल को गिरफ्तार कर लिया। उनकी निशानदेही पर तीन प्राप्तकर्ता और तीन डोनर की पहचान की गई। अपराध शाखा ने मामला दर्ज कर सभी छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। आरोपियों ने पूछताछ के दौरान बताया कि गिरोह के सदस्य बांग्लादेश में डायलिसिस केंद्रों पर जाकर किडनी की बीमारी से पीड़ितों को निशाना बनाते थे। ये किडनी डोनर भी बांग्लादेश में ही ढूंढते थे। डोनर को भारत लाया जाता था और फिर पासपोर्ट जब्त कर उन्हें किडनी देने के लिए मजबूर किया जाता था। इसके बाद आरोपी रसेल और इफ्ती अपने सहयोगियों मोहम्मद सुमन मियां, मोहम्मद रोकन उर्फ राहुल सरकार और रतेश पाल के माध्यम से प्राप्तकर्ताओं डोनर के बीच संबंध दिखाने के लिए जाली दस्तावेज तैयार करते थे। जाली दस्तावेज के आधार पर अस्पतालों से प्रारंभिक चिकित्सा जांच कराते थे। इसके बाद दिल्ली व नोएडा के अस्पतालों में किडनी ट्रांसप्लांट करवाते थे। जांच के दौरान ये पाया गया कि डॉक्टर डी विजया राजकुमारी का निजी सहायक विक्रम सिंह रोगियों की फाइलें तैयार करने में सहायता करता थे और रोगी और डोनर का हलफनामा तैयार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता था। विक्रम सिंह आरोपियों से प्रति मरीज बीस हजार लेता था। रसेल ने अपने एक सहयोगी के रूप में मोहम्मद शारिक का नाम भी बताया। मोहम्मद शारिक डॉक्टर डी विजया राजकुमारी से मरीजों का अपॉइंटमेंट लेता था और पैथोलॉजिकल टेस्ट करवाता था और डॉक्टर की टीम से संपर्क करता था। मोहम्मद शारिक प्रति मरीज पचास हजार से साठ हजार लेता था। दो आरोपी व्यक्तियों विक्रम सिंह और मोहम्मद शारिक को 23 जून को गिरफ्तार कर लिया।
गिरफ्तार आरोपियों रसेल अहमद, विक्रम सिंह और शारिक ने खुलासा किया कि डॉक्टर डी विजया राजकुमारी को इन लोगों द्वारा जाली कागजात के आधार पर किए जा रहे प्रत्येक अवैध कार्य के बारे में पूरी जानकारी थी। तदनुसार 1 जुलाई को डॉक्टर राजकुमारी को भी वर्तमान मामले में गिरफ्तार किया गया।
सर तेईस जून को दिल्ली पुलिस आजमगढ़ आई थी एक आरोपी की तलाश में जिसका तार जो है अंतर्राष्ट्रीय किडनी रैकेट गिरोह से जुड़े होने की आशंका जताई गई थी। तो क्या सर मामला?
देखिए, दिल्ली पुलिस की कुछ पुलिस बल थाना बिलरियागंज पे तेईस जून को आई थी। इन्होंने किसी शारिक पुत्र कलीम जो बिलरियागंज का रहने वाला है की गिरफ्तारी के लिए पुलिस बल की मांग की थी, जिस पर थाना बिलरियागंज द्वारा नियमानुसार पुलिस बल उपलब्ध कराया गया था और इसके घर पर दबिश दी गई। घर पर ये दस्तयाब नहीं हुआ था, जिसके बाद पुलिस अपनी रवानगी कराई थी।
सर किस मामले में आई थी जानकारी?
ये ये बताया जा रहा है कि किडनी ट्रांसप्लांट केस का कोई मैटर है जो दिल्ली पुलिस द्वारा इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है, उसी सिलसिले में पुलिस यहाँ पर आई थी।
शारिक करता क्या है कुछ जानकारी दीजिए।
शारिक की जानकारी के अनुसार अब तक ये है कि दिल्ली में ये पैथोलॉजी लैब चलाता है और पैथोलॉजी का काम करता है बेसिकली।
ठीक।